सूबेदार राम सिंह, 48 बटालियन, राष्ट्रीय राइफल, मरणोपरांत। 19 अगस्त 2021 को जम्मू के राजौरी क्षेत्र में सूबेदार राम सिंह अपनी टुकड़ी के साथ आंतरिक घेरा व तलाशी अभियान का नेतृत्व कर रहे थे। इसी दौरान एक आतंकवादी ने उनके दल के ऊपर फायर खोल दिया, जिसमें सूबेदार राम सिंह घायल हो गए। अपनी टुकड़ी को सुरक्षित स्थान में जाने का आदेश देकर और स्वयं गंभीर रूप से घायल होने के बावजूद उन्होंने पीछा करके एक खूंखार आतंकवादी को मार गिराया। असाधारण वीरता, अदम्य साहस एवं सर्वोच्च बलिदान के लिए सूबेदार राम सिंह को मरणोपरांत सेना मेडल वीरता से सम्मानित किया जाता है। पुरस्कार ग्रहण करेंगी उनकी बहादुर पत्नी श्रीमती अनीता भंडारी। श्रीमती अनीता भंडारी।
हवलदार Mohammad Salim Akhoon, 162 infantry battalion, territorial army, Jammu and Kashmir light infantry, मरणोपरांत। हवलदार मोहम्मद सलीम अखून 2004 से अनंतनाग के आसपास के क्षेत्र में महत्वपूर्ण खुफिया जानकारी जुटाने में शामिल थे। 9 अप्रैल 2021 को भीड़-भाड़ वाले बीज बहरा बाजार में अज्ञात आतंकियों ने घात लगाकर हवलदार मोहम्मद सलीम अखून पर हमला किया। अकेले, निहत्थे और अपनी गंभीर चोटों से बेखबर कई गोलियां लगने के बावजूद उन्होंने बहादुरी से आतंकियों का सामना किया और शहीद हो गए। हवलदार मोहम्मद सलीम अखून को अपने करियर के दौरान अदम्य समर्पण के लिए और अपनी अंतिम सांस तक भी धैर्य और चरित्र के प्रदर्शन के लिए मरणोपरांत सेना मेडल वीरता से सम्मानित किया जाता है। यह पुरस्कार उनकी बहादुर पत्नी श्रीमती जुबैदा बानो द्वारा ग्रहण किया जाएगा। श्रीमती जुबैदा बानो।
नायक बनवारी लाल राठौर 270 इंजीनियर रेजिमेंट मरणोपरांत। 3 दिसंबर 2021 को नायक बनवारी लाल राठौर पूर्वी सेक्टर के महत्वपूर्ण अग्रिम क्षेत्रों में से एक में अग्रिम चौकी की तरफ ट्रैक निर्माण के लिए डोजर चलाने का महत्वपूर्ण काम कर रहे थे। अचानक ही डोजर के पहाड़ी से फिसलने के कारण उन्होंने खतरे को भांपते हुए डोजर को सुरक्षित स्थान की तरफ मोड़ दिया और किसी भी अन्य गंभीर जान माल के नुकसान को बचा लिया। इस दौरान वह नीचे गिर गए और सिर में गंभीर चोट लगने से उनकी मृत्यु हो गई। उनके असाधारण साहस, दृढ़ संकल्प और कर्तव्य के प्रति समर्पण के लिए नायक बनवारी लाल राठौड़ को मरणोपरांत सेना मेडल वीरता से सम्मानित किया जाता है। पुरस्कार ग्रहण करेंगी उनकी वीर पत्नी श्रीमती सुनीता राठौड़। श्रीमती सुनीता राठौड़।